दिल्ली प्रवास में तेजस्वी यादव किससे किससे मिल रहे हैं, क्या क्या बातें हो रही है, ये चर्चाएं तो आप सुन रहे होंगे, लेकिन इस बीच में एक खबर जो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं, ये खबर अंदर की है। और अंदर की बात में हम आपको ये खबर बताने जा रहे हैं कि चाहे जितना भी छुपाने की कोशिश करें, कहा जाता है कि दुश्मनी और प्यार नहीं छुपता है। जिस तरह से नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव साथ आए थे अगस्त में, उसके बाद से दोनों चाचा भतीजा का प्यार आपको ज़बरदस्त देखने को मिल रहा होगा। इतना ही नहीं, अपने छोटे भाई को लालू प्रसाद भी लेकर गली मोहल्ले में घूम रहे थे कि देखिए मेरा छोटा भाई वापस आ गया है। लेकिन ये दोस्ती और प्यार बहुत लंबा नहीं चल पाया। उसके बाद से कुश्ती शुरू हो गई और ये कुश्ती भी अब लाख छुपाने के बाद भी छुप नहीं पा रही है, क्योंकि इसके असर Bihar की राजनीति में और महागठबंधन में देखने को मिल रहा है। महागठबंधन में जिस तरह से इंडोर कुश्ती चल रही है तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार के बीच में, इसको लेकर के कई तरह की चर्चाएं शुरू हो गई। यहाँ तक कि आपने देखा होगा कि राष्ट्रीय जनता दल के नेता लगातार जिस तरह से हमला कर रहे हैं, चाहे वो सुधाकर सिंह हो या अन्य, तेजस्वी यादव को रोकने में, संभालने में काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ रही है। या यूँ भी कहा जा रहा है कि इन कुश्ती को लेकर के तेजस्वी यादव की कहीं ना कहीं मुख्य सहमति है। सुधाकर सिंह मामले में जो बातें सामने आई वो साफ आपने देखा और सब कुछ आपके नज़र के सामने है। इन सब के बाद आपको बता दें कि Bihar की राजनीति में एक नया ट्विस्ट आया है और ये ट्विस्ट है कि नीतीश कुमार ने केंद्र में जो जाने की बात की थी, जो केंद्र में नरेंद्र मोदी को उखाड़ फेंकने के लिए मुहिम शुरू की थी, वो मुहिम मध्यम पड़ गई है। लेकिन इसके साथ साथ मध्यम एक और बात पड़ी है कि महागठबंधन के जो साथी दल दावा करते हैं कि सब कुछ ठीक ठाक है, उनके बीच इस कुश्ती ने कहीं ना कहीं एक ऐसा बीजारोपण किया है जिससे लग रहा है कि बहुत पुरानी चल रही लालू और कांग्रेस की दोस्ती भी समाप्त होने वाली है। एक तरफ जहां तेजस्वी यादव अपने कुर्सी के लिए या मुख्यमंत्री बनने के लिए कह दीजिए तैयारियां शुरू कर रहे हैं, उसके लिए रणनीति बना रहे हैं, तो वहीं नीतीश कुमार को कमज़ोर समझना या नीतीश कुमार को कुर्सी से उतारने का जो प्लान बनाना, नीतीश कुमार कहीं ना कहीं उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं, या फिर कहा जाए तो वो जैसे ही सुनेंगे वैसे ही अपनी रणनीति बनाना शुरू कर देते हैं। Bihar की कुर्सी पर नीतीश कुमार ने अपना रजिस्ट्री करा लिया है और उस पर अगर कोई भी मकान बनाने के लिए या कब्जा करने के लिए आएगा तो नीतीश कुमार उसको छोड़ने वाले नहीं हैं। बहुत पुरानी दोस्ती चल रही थी कांग्रेस और तेजस्वी यादव की, यानी लालू प्रसाद की, और इस दोस्ती में कहीं ना कहीं जैसे दूध में नींबू डाल देने पर फट जाता है, उसी तरह से नीतीश कुमार ने नींबू डाल दिया है। मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के जो हम चर्चाएं लगातार आपके सामने कर रहे थे कि अखिलेश सिंह जैसे ही प्रदेश अध्यक्ष बने उसके बाद से उन्होंने एक प्रयास किया था और उस प्रयास का सबसे पहला नतीजा ये होने जा रहा था कि खरवास के बाद मंत्रिमंडल विस्तार होगा और उस मंत्रिमंडल विस्तार में नीतीश कुमार ने ये बातें भी कह दी थी कि ठीक है, मंत्रिमंडल विस्तार में जगह दिया जाएगा, जो दो लोग इस्तीफा दिए हैं राष्ट्रीय जनता दल से उनको, और इसके साथ साथ जदयू के भी जिन लोगों को अब सामंजस्य में मंत्रिमंडल में शामिल करना है उन लोगों को, और साथ ही कांग्रेस को भी इसमें शामिल किया जा सकता है। इस पर दावेदारी और भी दलों की थी और ये भी कयास लगाया जा रहा था कि इस बार वाम दल भी मंत्रिमंडल का हिस्सा बनेंगे, लेकिन अचानक से जिस तरह से मंत्रिमंडल विस्तार की बातों को धीरे धीरे करके ग्रहण लगता चला गया, वो साफ नजर आ रहा था कि इसमें नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के बीच में कहीं ना कहीं भीतर ही भीतर इंडोर कुश्ती चल रही है। इसका असर ये हुआ कि कांग्रेस को ये समझ में आ गया कि मंत्रिमंडल विस्तार में उनको तरजीह नहीं दी जा रही है। इसी बात पर जब पत्रकारों ने तेजस्वी यादव से पूछा तो तेजस्वी यादव ने साफ कर दिया कि कोई मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं होने जा रहा। उन्होंने कहा कि आप चाहते हैं मंत्रिमंडल का विस्तार, उसके बाद से मामला गर्मा गया और कांग्रेस ने यहाँ तक कह दिया कि मंत्रिमंडल विस्तार उप मुख्यमंत्री नहीं बल्कि मुख्यमंत्री का यह विशेषाधिकार है। इसके साथ साथ एक और बहुत महत्वपूर्ण बात है कि इस इंडोर कुश्ती से जो हम कह रहे हैं कि लालू कांग्रेस में दोस्ती का The End हो गया है, वो साफ नजर आ रहा है कि दिल्ली में रहते हुए तेजस्वी यादव कई नेताओं से अब तक मिल चुके हैं, लेकिन कांग्रेस के शीर्षस्थ नेताओं से उनकी मुलाकात नहीं हुई है। इतना ही नहीं, जब कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा चल रही थी तो उसमें भी निमंत्रण मिलने के बावजूद न तो नीतीश कुमार शामिल हुए और न ही तेजस्वी यादव शामिल हुए। ये साफ दर्शाता है कि महागठबंधन के भीतर और ख़ास करके देखा जाए तो बड़ी लंबी दोस्ती निभाने वाले, दोस्ती चलाने वाले राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस के बीच में दोस्ती का The End होता हुआ नजर आ रहा है। अब देखना दिलचस्प होगा कि इस तरह की बातों का असर Bihar की सरकार और आने वाले 2024 के चुनाव पर क्या पड़ता है। 25 तारीख को जो पूर्णिया में रैली होने वाली भी है, उसमें भी संभावना व्यक्त की जा रही है कि कांग्रेस के बड़े नेता नदारत रहेंगे। Bihar की राजनीति में एक बार फिर से एक नया ट्विस्ट आया है। देखना दिलचस्प होगा कि ये किस दिशा में जाता है और Bihar के सरकार किस करवट बैठती है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, खबरें लगातार जारी है। अगली खबर में आपसे जल्दी ही मुलाकात होगी।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।